दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पे। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दे दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे दस हज़ार नई TGT और प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर दस हज़ार से ज़्यादा पदों पर होने वाली शिक्षक भर्ती के बारे में। इसके अलावा बेसिक स्कूलों को पूंजीपति को देने के बारे में, जहां पे ग्यारह हज़ार से ज़्यादा प्राथमिक स्कूलों को निजी हाथों में देने की बात की जा रही है, और इसके अलावा कई अपडेट के बारे में। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले हम बात करेंगे CTET की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की हैं। अगर आप भी CTET के अंदर 130 प्लस नंबर लेना चाहते हैं तो आप अभी से अपनी प्रिपरेशन शुरू करें चक्षु की बेस्ट बुक के साथ, जिसमें आप सभी को 2800 से ज़्यादा बहुविकल्पी क्वेश्चन देखने के लिए मिलते हैं व्याख्यात्मक हल के साथ में। 2011 से लेकर 2022 के सभी प्रश्नों का अभ्यास और अध्यायवार संकलन भी आपको देखने के लिए मिलता है। नए पाठ्यक्रम पर आधारित आपको जो पुस्तक है वो देखने के लिए मिलेगी। ये बुक आप सभी की थ्री इन वन पैटर्न पर निर्धारित की गई है, जैसे कि इंपॉर्टेंट टेबल और फैक्ट्स भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। आपका पाठ्यक्रम होता है संपूर्ण थ्योरी के साथ में और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ भी। आप चाहे पेपर वन की तैयारी करें या पेपर टू की, दोनों के लिए जो बुकें वो अवेलेबल हैं। इसके साथ ही आप सभी को देखने के लिए मिलती हैं CTET की प्रैक्टिस सेट भी आप सभी की आती है, साथ ही STUDY गाइड भी आती है, जिससे आप अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हैं। इन बुक्स को अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो अमेजोन या फ्लिपकार्ट से ले सकते हैं या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से, सभी जगह अवेलेबल हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में। आप में से बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो कि शिक्षक बनना चाहते होंगे। शिक्षक के लिए आपने बीएड या बीटीसी या फिर इसके अलावा जो भी इसके समकक्ष होता है वो आपने कर लिया होगा, लेकिन कई समय से भर्ती नहीं देखने के लिए मिली है। अगर भर्ती आती तो भर्ती में घोटाला हो जाता है, जिसके चलते मेहनत करने वाले जो अभ्यर्थी हैं बाहर हो जाते हैं। इस घोटाले की बात क्यों की जा रही है वो आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिलेगा। मामला ये है कि शिक्षक के रूप में अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश या फिर अलग-अलग राज्यों के अभ्यर्थी नहीं, सीधे पाकिस्तान की महिला को यहाँ से शिक्षक बना दिया गया है। पाकिस्तानी महिला ने नागरिकता को छुपाकर उसे सरकारी शिक्षक में बनाने में कई लोगों की भूमिका संदिग्ध देखने के लिए मिली है। नीचे लिखा हुआ है कि अगर बात की तत्कालीन बीएसए को दोषी मानते हुए गृह मंत्रालय को अवगत करवाया गया, लेकिन अब तक अगर बात की जाए हाई प्रोफाइल मामले को दबा दिया गया। सालों बाद अब गृह मंत्रालय सक्रिय हुआ तो यहाँ से कहने खुफिया तंत्र के प्रकरण में जुड़े दस्तावेज एकत्र करने में जुटा हुआ है। अवैध तरीके से रामपुर में रह रही पाकिस्तानी महिला को, जिसका नाम फरजाना उर्फ महिला अख्तर को लेकर यहाँ से लिखा हुआ है कि उनको यहाँ से नोटिस जारी करते हुए वीज़ा की अवधि बढ़वाने को कहा गया था, जिस पर खुलासा हुआ कि वह अध्यापिका पद पर प्राथमिक विद्यालय में कुमैया कला में तैनात है।
इसके बाद रिपोर्ट के उच्च अधिकारियों को भेज दी गई। सपा सरकार ने इस प्रकरण को दबा दिया गया था, फिलहाल ऐसा उनका कहना है। लेकिन मामला ये है कि पाकिस्तानी महिला को अगर शिक्षक बनाया गया तो इसमें कहीं ना कहीं जो तंत्र होते हैं, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करते हैं, उनका कहीं ना कहीं बहुत बड़ा हाथ देखने के लिए मिलता है, क्योंकि उनकी ही गलती की वजह से इस प्रकार की जो भिन्नताएँ वो देखने के लिए मिलती हैं। फिलहाल यहाँ से जो उल्टी गिनती है वो शुरू हो चुकी है। निवास प्रमाण पत्र को रद्द कर दिया गया है। निवास प्रमाण पत्र रद्द होते ही सेवाएं यहाँ से खत्म हो जाती हैं। अगर बात की जाए पाकिस्तानी की नागरिकता को छुपाकर नौकरी कर रही शिक्षिका की सेवा समाप्ति की उल्टी गिनती तेज हो गई है। बीएसए एसडीएम रामपुर की शिक्षिका के निवास और जाति प्रमाण पत्र को रद्द करने के लिए 19 मई को पत्र भेजा गया था। इनको निरस्त होते ही शिक्षिका की जो सेवा है वो समाप्त कर दी जाएंगी। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है निजीकरण को लेकर। निजीकरण का मामला लगातार आप सभी को देखने के लिए मिलता रहता है। कई बार ये उत्तर प्रदेश के अंदर भी देखने के लिए मिला है। एक बार सरकार ने संविदा भर्ती को लेकर ऐलान किया था समाचार पत्रों के अंदर, उसके बाद में एक बहुत बड़ा विरोध हुआ, वो मामला दब गया। लेकिन अब अगर बात की जाए विपक्ष के माध्यम से बड़े आरोप यहाँ पर लगाए गए वर्तमान सरकार के ऊपर, जैसा कि आपको देखने के लिए मिलेगा कि बेसिक स्कूलों को पूंजीपतियों को देने की तैयारियां हैं, ऐसा कहना अखिलेश यादव का समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष की तरफ से। नीचे लिखा हुआ है कि भाजपा सरकार ने शिक्षा व्यवस्था को पूरे तरीके से बर्बाद कर दिया है। मिशन कायाकल्प के नाम पर करोड़ों अरबों रुपए फूकने के बाद भी सरकारी स्कूलों की हालात में कोई सुधार नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार अब उत्तर प्रदेश की ग्यारह हज़ार प्राथमिक विद्यालयों को भी पीपीपी मॉडल को लेकर अपने चहेते पूंजीपतियों को देने की योजना बना रही है। मैंने पीपीपी मॉडल को लेकर स्पेशल वीडियो बनाया था लगभग तीन से चार महीने पहले, जिसमें आपको मैंने पीपीपी मॉडल के बारे में पूरी की पूरी जानकारी दी गई थी। यहाँ पे लिखा हुआ है कि पूंजीपति को देने की योजना बना रही है, जिससे रहा सहा सरकारी नियंत्रण भी यहाँ से नहीं रहेगा। इसके अलावा अखिलेश यादव ने शुक्रवार को राज्य में शिक्षा व्यवस्था को लेकर सवाल उठाते हुए कहा कि सरकार परिस्थिति स्कूलों में बच्चों के हित में कोई भी व्यवस्था करने में नाकाम रही है। बच्चों की यूनिफॉर्म, जूते, मोजे मुहैया कराने को लेकर भी लापरवाही बरती गई है। अभी तक सभी स्कूलों में शिक्षकों की किताबें नहीं बंट पाई हैं। लाखों बच्चे बिना किताबों के मजबूर हैं पढ़ाई करने के लिए। जब मैंने तीन महीने पहले एक वीडियो बनाया था तो उसके अंदर मैंने आपको जानकारी दी थी पीपीई मॉडल के बारे में कि पीपीई मॉडल होता क्या है और किस प्रकार इसमें निजीकरण देखने के लिए मिलता है। जहां पे अब जानकारी देखने के लिए मिली, डाटा तो नहीं दिया गया है, लेकिन जो समाजवादी पार्टी के चेयरमैन की तरफ से बयान आया उनका कहना है कि ग्यारह हज़ार से ज़्यादा प्राथमिक स्कूलों को निजी हाथों में देने की तैयारियां हैं। इसके अंदर होगा क्या, बहुत सारी जानकारी मैं आप सभी को स्पेशल वीडियो बनाकर दे दूंगा अगर आप करेंगे तो। पीपीई मॉडल को लेकर किस प्रकार यहाँ पर भर्तियाँ होती हैं, किस प्रकार वेतन मिलता है और भी बहुत सारी जानकारियाँ। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में। जिन छात्रों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक किया करें और भी छात्रों तक शेयर किया करें जिनसे कि उनको भी जागरूकता बढ़े।
बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है दस हज़ार से ज़्यादा पदों पर नई TGT और प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। और ये भर्ती आप सभी को देखने के लिए मिलेगी केंद्रीय विद्यालयों के अंदर। यहाँ पर लिखा हुआ है कि बारह सौ अड़तालीस केंद्रीय विद्यालयों के अंदर दस हज़ार तीन सौ पद खाली हैं। चार साल से भर्ती न होने के कारण देश में स्थिति बारह हज़ार चार बारह बारह सौ अड़तालीस केंद्रीय विद्यालयों में शिक्षकों के रिक्त पदों की संख्या बढ़ती जा रही है। वर्तमान में कक्षा एक से लेकर बारहवीं तक के शिक्षकों के कुल स्वीकृत पदों की अगर बात की जाए तो छियालीस हज़ार नौ सौ सत्रह हैं, जिसमें से बाईस परसेंट लगभग दस हज़ार तीन सौ चवालीस पद खाली हैं। सूचना के अधिकार अधिनियम के तहत केंद्रीय विद्यालय संगठन के सहायक आयुक्त केंद्रीय जन सूचना अधिकारी धर्मेंद्र पटेल की ओर से 25 मई 2022 को सूचना दी गई, जिसमें बताया गया कि 31 मई 2022 तक केंद्रीय विद्यालयों में पीआरटी, TGT और PGT के कुल पदों की संख्या छत्तीस हज़ार पाँच सौ तिहत्तर है। एक साल पहले रिक्त पदों की संख्या नौ हज़ार दो सौ छत्तीस थी, लेकिन एक साल के बाद में दस हज़ार तीन सौ चवालीस हो चुकी है। एक अन्य आरटीआई के अंदर जानकारी देते हुए 2020 के अंदर 7,470 पद खाली थे, लेकिन ऐसे में भर्तियां न होने से अब ये मामला और भी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। लगातार रिक्त पदों की संख्या बढ़ रही है, लेकिन भर्ती के विज्ञापन जारी नहीं हो रहे हैं। तो ऐसे अभ्यर्थी जो चाहते हैं कि भाई TGT, PGT और प्राइमरी के अंदर उनको एक सीट मिल जाए, तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहें। केंद्रीय विद्यालय संगठन की ओर से लगभग दस हज़ार तीन सौ चवालीस पदों पर एक और नई भर्ती का विज्ञापन जारी होगा, जिसमें TGT, PGT और पीआरटी के पद होंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है कि PGT के अगर बात की जाए उन्नीस सौ बयालीस पद खाली हैं, TGT के तीन हज़ार आठ सौ पद खाली हैं, पीआरटी के सबसे ज़्यादा पद खाली हैं चार हज़ार पाँच सौ बावन। टोटल मिलाकर यहाँ पे आप सभी के सामने दस हज़ार तीन सौ चवालीस पद लिखे हुए हैं। इन तमाम पदों पर केंद्रीय विद्यालय संगठन के माध्यम से भर्ती के जो विज्ञापन है वो जारी होंगे। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के रिजल्ट के लिए। एडेड जूनियर के बारे में सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी के माध्यम से कल की तारीख में एक नोटिस जारी करते हुए बताया गया कि एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती का परिणाम जारी कर दिया जाएगा और जल्द जारी कर दिया जाएगा, लेकिन पीएनपी के ऊपर छात्रों को बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, जिसके चलते संशोधित परिणाम के लिए छात्रों ने कल की तारीख में विरोध प्रदर्शन किया। सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापक के पंद्रह सौ चार, प्रधानाध्यापक के तीन सौ नब्बे पदों के लिए आयोजित परीक्षा का संशोधित परिणाम जारी करने की मांग को लेकर अभ्यर्थी ने शुक्रवार को परीक्षा नियामक अधिकारी कार्यालय जाकर धरना प्रदर्शन किया, जहां पे तमाम ये अभ्यर्थी मौजूद है जिनके नाम लिखे हुए हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि उनसे जो वार्ता हुई है सात सितंबर तक संशोधित परिणाम वेबसाइट पर अपलोड करने की संभावना है। गौरतलब है कि पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को घोषित परिणाम को निरस्त करने के लिए अनुमति शासन ने तीस अगस्त को दे दी गई थी। तमाम अभ्यर्थी ने परीक्षा फेल होने के लेकर यहाँ से कम नंबर मिलने की शिकायतें की थी, फिर उसके बाद संशोधित हुआ। संशोधित परिणाम अब यहाँ से तैयार हो चुका है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी का कहना है कि हमें थोड़ा सा समय और दीजिए, हम सात तारीख तक आपके परिणाम को घोषित कर देंगे। मतलब ये है कि अठारह सौ चौरानवे पदों पर एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के परिणाम के लिए अब ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। पीएनपी ने कल की तारीख में नोटिस भी जारी कर दिया है।
बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है CTET 2022 को लेकर। CTET 2022 का नोटिस तो जारी कर दिया, लेकिन अभी तक आवेदन शुरू नहीं हुए हैं। हर अभ्यर्थी के मन में सवाल है कि CTET के आवेदन कब तक होंगे। रोज़ एक नई जानकारी मीडिया रिसोर्सेज के माध्यम से दी तो जाती है, लेकिन वो हर बार की तरह फेक साबित हो जाती है। कई मीडिया रिसोर्सेज ने दावा किया था कि अगस्त के अंदर आवेदन हो जाएंगे, सितंबर आ चुका है लेकिन अभी तक आवेदन नहीं हुए हैं। असल में CTET कराने के लिए सीबीएसई को कोई दिक्कत नहीं है, वो चाहे तो कल से ही आपके आवेदन ले ले। दिक्कत है आपकी परीक्षा कराने के लिए। पिछली बार जब ONLINE परीक्षा करवाई गई थी तो तमाम कहीं ना कहीं विसंगतियों का सामना करना पड़ा था और सीबीएसई की तरफ से इस प्रकार की गलतियां नहीं की जाती है। वो चाहते हैं कि एक बार में साधारण और सिंपल तरीके से परीक्षाओं का आयोजन हो। इसी वजह से कहीं ना कहीं इस मुद्दों पर विचार किया जा रहा है कि ONLINE परीक्षा के अंदर हर बार की तरह कोई दिक्कतों का सामना न करना पड़े। जब तक सारी चीज़ें क्लियर नहीं हो जाती तब तक आप सभी के जो आवेदन है वो शुरू नहीं होंगे। भले ही मीडिया सोर्सेज के माध्यम से इस हफ्ते अगले हफ्ते की जानकारी दी जाती है, लेकिन सीबीएसई इस मुद्दे को लेकर पूरे तरीके से मौन है। उनका कहना है कि पिछली बार जो विसंगतियां देखने के लिए मिली हैं, इस बार ऐसा ना हो, उनको दूर करने की तैयारियां हैं। जैसे ही सब कुछ ठीक होगा यहाँ से नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।